नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ चाणक्य और आज मैं बात करने वाला हूँ Motherson sumi system limited के बारे में। तो दोस्तों, आज इस स्टॉक ने जो है वो अपर सर्किट लगाया है और तीन ऐसे बड़े कारण हैं जिस कारण से इस स्टॉक ने अपर सर्किट लगाया है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अपर सर्किट क्यों लगाया है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, इसका इंटरडे चार्ट आप देख सकते हो, ओपनिंग होती है 71.50 पे। क्या शानदार परफॉर्मेंस जो है वो Motherson sumi द्वारा आज डिलीवर किया गया है। अगर मैं आज की परफॉर्मेंस की बात करूं तो 16.09% का जंप है, 11.45 रुपए ये स्टॉक अप है। अगर मैं बात करूं 5 दिन की तो ये स्टॉक 56.50 पे ट्रेड कर रहा था। अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो इस स्टॉक ने 5 दिन में लगभग 50% के आसपास रिटर्न्स आपको कमा के दिए हैं, जो बहुत ही शानदार है। अगर मैं बात करूं दोस्तों एक महीने की तो ये स्टॉक 60.75 पे ट्रेड कर रहा था। एक साल की अगर मैं बात करूं दोस्तों, आप देख सकते हो ये स्टॉक 157.15 के आसपास ट्रेड कर रहा था। तो अगर मैं वहां से गिरावट की बात करूं तो ये स्टॉक 50% के आसपास जो है वो करेक्ट हो चुका है। आप अच्छे से जानते हो ये स्टॉक जो है वो ऑटो सेक्टर से बिलोंग करता है और ऑटो सेक्टर की जो हालत है वो आपको अच्छे से पता है, मेरे को ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी मैं बात करता हूँ कौन से वो तीन कारण हैं जिस कारण से इस स्टॉक ने अपर सर्किट लगाया है। तो दोस्तों, पहला जो कारण है वो है 500 करोड़ का जो है वो अप्रूवल दे दिया गया है इनके बोर्ड के द्वारा अरेंज करने के लिए, और ये जो अरेंज किया जाएगा दोस्तों वो किया जाएगा इश्यूज ऑफ सिक्योरिटीज के द्वारा। जो दूसरा बड़ा कारण है वो है दोस्तों इनका जो चाइना का यूनिट है वो दोस्तों काम करना शुरू कर दिया है, तो इस कारण से ये स्टॉक जो है वो दोस्तों आपको अपर सर्किट लगाता हुआ दिखा। तीसरा बड़ा जो कारण है वो दोस्तों एक कॉमन सा कारण है, वो है दोस्तों मार्केट की आज की परफॉर्मेंस। जिस हिसाब से आज मार्केट ने परफॉर्म किया है उस हिसाब से इसने जो है वो आपको अपर सर्किट दिखाया है। तो अभी बात करते हैं कि क्या आपको निवेश करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों पहले मैं इसका ट्रेड दिखाना चाहूँगा, आज आप इस स्टॉक में ट्रेड कैसा हुआ है, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों पहले बात करते हैं इसके प्रीवियस क्लोज की। तो आप देख सकते हो 71.15 है, ओपनिंग होती है 71.50 पे, हाई बनाता है 83.90 का, लो की अगर मैं बात करूं तो ये बनाता है 70.70 का, एडजस्टेड क्लोजिंग की अगर मैं बात करूं तो 81.50 पे इसको मिलती है। अगर मैं बात करूं ट्रेडेड वॉल्यूम की तो वॉल्यूम जो है वो आप देख सकते हैं शानदार वॉल्यूम है, five crore one lakh sixty thousand five hundred ninety seven share जो है वो ट्रेड होते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं दोस्तों percentage of deliverable quantity to traded quantity तो twenty two lakh, twenty two point two five percent की डिलीवरी जो है वो उठाई जाती है। अगर डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात करूं तो आप देख सकते हो one crore eleven lakh fifty eight thousand seven hundred twenty eight share जो है वो डिलीवरी पे उठाए जाते हैं।
अगर आप डिलीवरेबल परसेंटेज की बात करें तो दोस्तों ये जो परसेंटेज है आपको इतनी अच्छी लग, नहीं लगेगी, बट डिलीवरेबल क्वांटिटी की अगर मैं बात करूं तो एक करोड़ से ज़्यादा डिलीवरी जो है वो उठाई गई है। एक करोड़ की डिलीवरी जो होती है दोस्तों बहुत ही शानदार होती है। उसके बाद अगर मैं बात करूं दोस्तों 52 वीक लो, तो इसने बनाया था 24 मार्च को 48.65 का। अगर मैं बात करूं 52 वीक हाई तो इसने बनाया था 18 अप्रैल 2019 को 162.90 का। तो ये स्टॉक आप देख सकते हो वहां से कितना ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों मैंने आपको कारण जो है वो बता दिया है कि इसने जो है वो अपर सर्किट क्यों लगाया है। अभी बात करते हैं कि आपको इसमें निवेश करना चाहिए कि नहीं, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर का इस स्टॉक की तरफ काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है। तो पहले तो मैं आपको Motherson sumi के बारे में बता दूं, शानदार कंपनी है, कोई दिग्गज कंपनी है और इनका जो बिजनेस है वो काफ़ी अच्छा है। और एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जिस प्राइस पे अवेलेबल है वो डेफिनेटली अच्छा है, बट एक बात आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि ऑटो सेक्टर की हालत जो है वो पहले से बहुत बुरी थी और आज जो है वो इसकी और ज़्यादा हालत पतली हो गई है। तो बाकी स्टॉक्स के साथ आप कंपैरिजन करके देखिए, जो स्टॉक अच्छे से परफॉर्म कर रहे थे उनकी हालत इतनी ज़्यादा पतली हो गई है, तो ये स्टॉक जो है वो इनका क्या होगा। तो मैं आपको बेटर सजेशन दूंगा कि आप उन स्टॉक्स में निवेश करें जिन पे कम इंपैक्ट होगा, या फिर वो स्टॉक्स जो एफएमसीजी या फिर दोस्तों फार्मा से रिलेटेड हैं, तो इन स्टॉक पे आपको ज़्यादा फोकस रखना चाहिए। पहली जो आपकी प्रेफरेंस है वो आपकी उनकी तरफ होनी चाहिए, फिर जो है वो आप ऐसे स्टॉक्स में निवेश करें। हालांकि अगर आप लॉन्ग टर्म सोचते हो तो Motherson sumi जो है वो बढ़िया स्टॉक है और आपको इस प्राइस पे अगर मिल रहा है तो डेफिनेटली आपको खुश होना चाहिए, अच्छी बात है। तो अभी मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूं कि करंट मार्केट प्राइस पे अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। और आपको मैं एक स्ट्रेटेजी बताना चाहूँगा जिस कारण से आपको आने वाले समय में अच्छा खासा मुनाफा होगा। तो दोस्तों अगर आपके पास एक लाख रुपया है तो आप जो है वो एक लाख रुपया Motherson sumi में ना लगाएं। आपको करना क्या है, अगर आप पाँच छः छः साल या फिर तीन साल सोचते हो तो आपको करना क्या है, आपको स्टॉक जो है वो लिमिटेड क्वांटिटी में लेना है। ये कभी पाँच हज़ार लगाइए, कभी दो हज़ार लगाइए, कभी दस हज़ार लगाइए, इस हिसाब से अपना पैसा लगाएं और लॉन्ग टर्म सोचें। स्टॉक जो है वो बढ़ सकता है, रैली डेफिनेटली दिखा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट दोस्तों Stockmarket का दस्तूर ही ऐसा है, अगर स्टॉक कोई तीस तक जाना होता है तो वो डायरेक्टली तीस तक नहीं जाता, वो अप डाउन दिखाता है। और वैसे भी ये स्टॉक जो है वो अपना लो लगा चुका है, मेरे को लगता है इसने बॉटम जो है वो अपना बना लिया है। बट दोस्तों अगर कंडीशन और ज़्यादा ख़राब होती रही इंडिया में और ज़्यादा केसेस जो है वो बढ़ते रहे, हम तीस हज़ार केसेस के ज़्यादा अगर बढ़ गए तो दोस्तों हमें ये स्टॉक जो है वो या फिर मार्केट जो है वो अपना लो फिर से लगाता हुआ दिख सकता है। तो इन बातों को आपको ध्यान रखना है, पैसा अपना जो है वो एकदम नहीं लगाना है, क्योंकि हम नहीं जानते कि मार्केट और कितना ज़्यादा गिरेगा। अगर आप अपना लमसम अमाउंट जो है वो लगा देंगे तो बाद में आपको इससे भी सस्ते प्राइसेस जो है वो मिलेंगे, तो आप करोगे क्या, आप उसको एवरेज आउट ही नहीं कर पाओगे। आप बाद में रोओगे कि हम जो है वो एवरेज आउट नहीं कर पा रहे हैं, हमें पीवीआर जैसे शेयर, रिलायंस जैसे शेयर, लार्सन एंड टुब्रो जैसे शेयर 500 के आसपास मिल रहे थे, 700 के आसपास मिल रहे थे या फिर 800 के आसपास मिल रहे थे और हम उसको एवरेज आउट नहीं कर पाए क्योंकि हमने जो है वो लमसम अमाउंट जो है वो लगा दिया था। तो इन बातों को आपको ध्यान रखना है। एज ए इन्वेस्टर आपको जो है वो सोचना है, स्पेकुलेटर मत बनिए, एक इन्वेस्टर बनिए। एक इन्वेस्टर जो है वो कभी भी पैनिक नहीं दिखाता है, उसको पता रहता है कि आज नहीं तो कल उसको जो प्राइस चाहिए वो मिलेगा ही मिलेगा। तो इन बातों को आपका ध्यान रखना है और ये नहीं है कि अपना जो है वो पैसा रोक ही दीजिए कि ये 82 पे चल रहा है तो जब ये 40 जाएगा फिर से मैं खरीदूंगा। रोकना नहीं है पैसा, बट आपको स्लोली इन्वेस्ट करना है। कभी 82 पे लीजिए, अगर डिप दिखाता है फिर पैसा लगाइए, अगर जंप दिखाता है फिर पैसा लगाइए। आपको करना क्या है, जब ज़्यादा जंप दिखाए तो कम पैसा लगाइए, अगर डिप दिखाए तो ज़्यादा पैसा लगा लीजिए। ऐसे 2000 लगाइए, अब डिप दिखाता है तो 5000 10000 लगाइए। तो इस तरह की स्ट्रेटेजी अपना अपनाइए। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।